एक सरकारी स्कूल में बच्चे पढ़ रहे थे। धीमी धीमी बारिश की बूंदें ज़मीन पर बरस रही थीं। तभी स्कूल में एक जिला कलेक्टर की गाड़ी सायरन देते हुए आकर रुकती है। उस सायरन की आवाज़ को सुनकर स्कूल में उपस्थित सभी स्टाफ और बच्चे हैरान हो जाते हैं कि इतने बड़े अधिकारी आज इस सरकारी स्कूल में क्यों आए हैं। उसके बाद गाड़ी से जिला कलेक्टर उतरते हैं और डायरेक्ट प्रिंसिपल के ऑफिस में चले जाते हैं। ऑफिस में पहुंचकर वो एक टीचर के बारे में जानकारी लेते हैं, जिनका नाम कबीर होता है। कबीर सर के बारे में जैसे ही वो जिला कलेक्टर जानकारी लेते हैं तो प्रिंसिपल भी हैरान रह जाते हैं कि इतने बड़े अधिकारी को एक मामूली से टीचर में इतना इंटरेस्ट क्यों हो रहा है। तो वो उनसे पूछ ही लेते हैं कि आपको उनसे क्या काम है। तो जिला कलेक्टर साहब कहते हैं कि मुझे उनके कुछ रुपए लौटाने हैं, इसलिए मैं उनके बारे में जानकारी कर रहा हूँ। तो प्रिंसिपल बताते हैं कि वो तो यहाँ से काफ़ी समय पहले ही रिटायर होकर जा चुके हैं, अब वो यहाँ पढ़ाने के लिए नहीं आते हैं, लेकिन मैं आपको उनका एड्रेस निकाल कर दे देता हूँ, आप उनसे घर जाकर मुलाकात कर सकते हैं। इसके बाद कलेक्टर साहब कहते हैं कि ठीक है, आप जल्दी से उनका एड्रेस मुझे दे दो। तो ये बात सुनने के बाद प्रिंसिपल सर और भी ज़्यादा उत्सुक हो जाते हैं ये जानने के लिए कि आखिर इतना बड़ा अधिकारी एक टीचर से मिलने के लिए इतना बेचैन क्यों है। तो वो फिर से पूछ लेते हैं कि आपने अपने बारे में कुछ बताओ, क्यों आप कबीर सर से मिलने के लिए उतावले हो रहे हो और कितना पैसा आपने उनसे ले रखा था। इसके बाद जो जिला कलेक्टर होते हैं वो एक कुर्सी पर बैठ जाते हैं और अपनी कहानी प्रिंसिपल सर को बताने लगते हैं। वो बताते हैं कि सर, कुछ सालों पहले मैं भी इसी स्कूल में पढ़ा करता था। तो एक दिन क्लास में कबीर सर ने सभी स्टूडेंट से एक सवाल पूछा कि अगर तुम सभी को सौ सौ रुपये मिल जाएँ तो तुम उन सौ रुपयों का क्या करोगे। तो इस सवाल के जवाब में सभी ने अपने अलग-अलग तरह से जवाब दिए। कुछ स्टूडेंट्स ने तो कहा कि सर, हम उन पैसों की चॉकलेट खाएंगे, तो कुछ ने कहा कि हम उन पैसों से झूला झूलेंगे, तो कुछ वीडियो गेम खेलना चाहते थे और कुछ खरीदना चाहते थे, तो कुछ अपने लिए उन पैसों से खिलौने खरीदने का बोलते हैं। तो जब मेरे बताने का नंबर आया तो मैंने उनसे कहा कि सर, मैं तो अपनी माँ के लिए उनकी आँखों का चश्मा बनवा कर दूंगा, क्योंकि वो जब दूसरों के कपड़ों की सिलाई करती हैं तो आंखें कमज़ोर होने के कारण उन्हें थोड़ा कम दिखाई पड़ता है और अक्सर उनके हाथों में सुई चुभ जाती है। अब इस जवाब को सुनने के बाद कबीर सर अपनी कुर्सी छोड़कर मेरे पास आते हैं और मुझसे कहते हैं कि बेटा, ऐसा क्यों, तुम्हारी माँ की आंखों के लिए चश्मा तो तुम्हारे पिताजी भी बनवा कर दे सकते हैं, तुम्हें उन पैसों से अपने लिए कुछ खेलने का खिलौना या कोई खाने की तुम्हारी पसंदीदा चीज़ भी खरीद सकते हो। तो इसके बाद वो लड़का कहता है, जो कि अब एक जिला कलेक्टर बन चुका था, कि सर, मेरे पिताजी की मृत्यु हो तो मेरे बचपन में ही हो गई थी। पिताजी के गुजरने के बाद मेरी माँ ने मेरा पालन पोषण किया और वही मुझे पढ़ा लिखा रही हैं। वो दूसरों के घरों में काम करके और कपड़ों की सिलाई करके मेरा खर्च पूरा करती हैं। उनकी आँखें अब थोड़ा कमज़ोर हो चुकी हैं, तो अगर उनकी आँखों के लिए चश्मा बन जाएगा तो सुई में धागा डालते हुए सुई उनके हाथों में नहीं चुभेगी। अब इन सब बातों को सुनकर कबीर सर बहुत ही भावुक हो जाते हैं और अपने बड़े ही प्यार से उस बच्चे को अपने गले से लगा लेते हैं और कहते हैं कि बेटा, जो जवाब आज तुमने दिया है उससे पता चलता है कि तुम अपनी माँ से कितनी मोहब्बत करते हो और जहाँ तक मेरा अनुमान है तुम अपनी ज़िंदगी में एक बहुत बड़े इंसान बनोगे। उसके बाद कबीर सर उस बच्चे को सौ रुपये की बजाय दो सौ रुपये देते हुए कहते हैं कि बेटा, ये सौ रुपये तो मैं तुम्हें अपने वादे के अनुसार दे रहा हूँ और ये जो सौ रुपये मैं तुम्हें एक्स्ट्रा दे रहा हूँ इनको भी अपने पास रखो। जब तुम्हारे पास पैसे हो जाएँगे तो मुझे लौटा देना। इसके बाद कलेक्टर साहब बताते हैं कि उस दिन के बाद कबीर सर ने मेरी कई बार मदद की थी। जब स्कूल में फ्री की ड्रेस मिला करती और मुझे फ्री में पढ़ने के लिए किताबें दिला दिया करते थे। कभी कभी मुझे पहनने के लिए जूते भी दिलाए थे। उनके बहुत ही एहसान मुझ पर हैं। मेरी कामयाबी के पीछे उनका बहुत बड़ा योगदान रहा है और इसी वजह से मैं आज उनसे मिलने के लिए आया हूँ, उनके पैसों को लौटाने के लिए आया हूँ। अब इस बात को प्रिंसिपल सर भी सुनते हैं तो वो भी भावुक हो जाते हैं और इधर इस बात को सुनाते हुए कलेक्टर बाबू भी रोने लगते हैं। इसके बाद प्रिंसिपल सर स्कूल के पुराना रजिस्टर में से कबीर सर का एड्रेस निकालकर कलेक्टर साहब को दे देते हैं। उसके बाद कलेक्टर साहब अपनी सरकारी गाड़ी में बैठकर उस दिए गए एड्रेस पर जाने लगते हैं। थोड़ी देर का सफ़र तय करने के बाद वो उस एड्रेस पर पहुँच जाते हैं। वहाँ जाकर पता चलता है कि वो तो यहाँ से अपना घर बेचकर किसी दूसरे शहर में शिफ्ट हो गए थे। पास पड़ोस वालों से जानकारी की तो उनका वर्तमान एड्रेस भी मिल जाता है। उसके बाद कलेक्टर साहब उस शहर के लिए निकल जाते हैं। थोड़ी देर के बाद वो उस शहर में भी पहुँच जाते हैं और बताए हुए एड्रेस के मुताबिक एक घर का दरवाज़ा खटखटाते हैं तो अंदर से एक लड़का बाहर आकर बोलता है कि जी बताइए, आपको किससे मिलना था? उसके बाद कलेक्टर साहब कहते हैं कि मुझे कबीर सर से मुलाकात करनी थी, क्या कबीर सर का घर यही है? अब इस बात को सुनकर कबीर सर का लड़का हैरान हो जाता है। वो सोचने लगता है कि आखिर इन्हें पिताजी से ऐसा क्या काम है, क्योंकि कबीर सर का लड़का बिल्कुल भी अच्छे स्वभाव का नहीं होता है। उसने अपने पिताजी को घर से बाहर निकालकर एक वृद्ध आश्रम में छोड़ दिया था। वो खुद अपनी पत्नी और बच्चों के साथ इस घर में रहता था, लेकिन अपने पिताजी को एक वृद्ध आश्रम में छोड़ रखा था।
करीब तीन चार सालों से वो अपने पिताजी से मिला भी नहीं था। उसे कोई खबर नहीं थी कि पिताजी अब कैसे हैं, जिंदा भी हैं या नहीं। तो वो पूछता है कि आपको बाबूजी से क्यों मिलना है, क्या काम है? तो कलेक्टर साहब कहते हैं कि मुझे उनके कुछ रुपए लौटाने हैं और इसी सिलसिले में मैं उनसे मिलने चाहता हूँ। तो पैसों की बात सुनकर उसके दिल में लालच आ जाता है। वो कहता है कि जो कुछ भी पैसे हैं मुझे दे दीजिए, मैं वो पैसा उन्हीं को दे दूंगा, मैं उनका इकलौता बेटा हूँ। लेकिन कलेक्टर साहब उसकी कोई बात नहीं सुनते और जिद करते हैं कि मुझे सच सच बताओ वो फ़िलहाल रहते कहाँ हैं। तो फिर कबीर सर का बेटा सच्चाई उगल ही देता है कि उसने अपने पिता को वृद्ध आश्रम में छोड़ रखा है। अब कलेक्टर साहब उनके नालायक बेटे से वृद्ध आश्रम का पता पूछते हैं और तुरंत वृद्ध आश्रम पहुंच जाते हैं। वहां पहुंचकर वो आश्रम के मैनेजर से बातचीत करके कबीर सर के बारे में पूछताछ करते हैं और उन्हें कबीर सर के कमरे का नंबर पता चल जाता है। कलेक्टर साहब अपने सिक्योरिटी गार्ड को वहीं रोककर खुद अकेले ही उस कमरे में जाते हैं। वहां जाकर देखते हैं कि कबीर सर कमरे में एक बेड पर लेटे हुए हैं और देखने में भी बहुत बीमार और कमज़ोर दिखाई देते हैं। उनके पास जाकर कलेक्टर साहब उनके पैरों को छूते हैं तो कबीर सर कहते हैं कि बेटा कौन हो तुम, मैंने तुम्हें पहचाना नहीं, यहाँ मुझसे मिलने क्यों आए हो? इतना कहते हुए वो बिस्तर से उठकर बैठ जाते हैं। तो कलेक्टर साहब कहते हैं कि सर मेरा नाम नीरज है और एक समय था जब मैं आपके पास सरकारी स्कूल में पढ़ा करता था। तो कबीर सर अपने दिमाग पर थोड़ा जोर डालते हैं, उनकी याददाश्त अब कमज़ोर हो चुकी थी, लेकिन वो उसे पहचान जाते हैं कि ये वही लड़का है जिसको मैंने दो सौ रुपये दिए थे इसकी माँ की आंखों का चश्मा बनवाने के लिए। तो वो एकदम से कहते हैं, अच्छा बेटा तुम वही नीरज हो जिसको मैंने एक बार दो सौ रुपये दिए थे चश्मा बनवाने के लिए। तो इस पर नीरज कहता है, हाँ सर मैं वही लड़का हूँ जिसको अपने दो सौ रुपये दिए थे और कहा था कि सौ रुपये का चश्मा बनवा लेना और सौ रुपये अपने पास रखना, जब तुम्हारे पास पैसे होंगे तो मुझे लौटा देना। आपने कई दफ़ा मेरी इसी तरह से सहायता की थी और मैं आज आपके उन्हीं पैसों को लौटाने के लिए आया हूँ। अब इस बात को कबीर सर सुनते हैं तो उनकी आंखें नम हो जाती हैं और आंखों से आंसुओं की लड़ी टपकने लगती है। कबीर सर को रोता देख नीरज थोड़ा सा हैरान रह जाता है। तो वो उनसे पूछता है कि सर आप ऐसे क्यों रो रहे हो? उसके बाद कबीर सर अपनी आप बीती अपनी पूरी कहानी कलेक्टर नीरज को बताने लगते हैं। वो बताते हैं कि बेटा उस समय मैंने तुम्हें सिर्फ दो सौ रुपये दिए थे जो कि तुम्हें आज इतने समय के बाद भी याद हैं, और एक मेरी अपनी सगी औलाद है जिसका मैंने पालन पोषण कर बड़ा किया। अपने पिता होने का फ़र्ज मैंने बखूबी निभाया, लेकिन फिर भी उससे मेरी कोई कदर ना हो सकी। वो मेरी भावनाओं के साथ खेलता रहा और मुझे यहाँ वृद्ध आश्रम छोड़कर चला गया। और एक तुम भी किसी माँ के बेटे हो जिसको मैंने पैसे दिए थे, तो तुम आज उन पैसों को लौटाने के लिए यहाँ आए हो। अब नीरज उनके आंसुओं को साफ करते हुए उन्हें दिलासा देता है। तो कबीर सर नीरज से उसका हाल चाल लेते हैं और पूछते हैं कि बेटा अब तुम करते क्या हो? तो नीरज बताता है कि सर मैंने आगे भी अपनी पढ़ाई को जारी रखा और मेहनत मजदूरी करके अपनी फ़ीस को जमा करता रहा, खूब लगन के साथ पढ़ाई की और आज एक जिला कलेक्टर बन गया हूँ। अब कबीर सर ये बात सुनते हैं तो नीरज की पीठ थपथपाते हुए कहते हैं, शाबाश बेटा, तुमने बहुत अच्छा किया जो अपनी पढ़ाई को जारी रखा और एक कामयाब इंसान बन गए। अब इसके बाद दोनों बहुत देर तक बैठे हुए ऐसे ही बातचीत करते हैं। बातचीत ख़त्म करने के बाद जो नीरज होता है वो कबीर सर से कहता है कि सर अब आप सभी सामान बैग में पैक कर लीजिए और मेरे साथ चलिए। इस बात को सुनकर कबीर सर अचंभे में पड़ जाते हैं और पूछते हैं कि बेटा नीरज, तुम मुझे यहाँ वृद्ध आश्रम से कहाँ लेकर जाना चाहते हो? तो कलेक्टर साहब कहते हैं, कहीं नहीं सर, आपको एक अच्छी जगह पर ले जा रहा हूँ जहाँ आपको होना चाहिए। उसके बाद नीरज वृद्ध आश्रम के मैनेजर से बात करके उन्हें वहाँ से लेकर अपनी गाड़ी में बैठाता है और सीधा अपने घर की तरफ को चल देता है। घर पहुँचता है तो दोस्तों कलेक्टर साहब का बहुत ही बड़ा एक घर होता है। घर के अंदर उनके दो बच्चे खेल रहे थे। जैसे ही उनकी गाड़ी सायरन देते हुए घर के बाहर गेट पर आती है तो दोनों बच्चे बाहर भागते हुए आते हैं कि पापा आ गए, पापा आ गए। इसके बाद नीरज अपनी गाड़ी से उतरता है और साथ में ही कबीर सर को भी गाड़ी से उतार लेता है और कहता है कि सर आज के बाद से यही आपका अपना घर है, अब आप यहीं हमारे साथ रहोगे, ना कि वृद्ध आश्रम में। अब जैसे ही कबीर सर नीरज के मुंह से इतनी बड़ी बात सुनते हैं तो हैरान रह जाते हैं और बहुत ज़्यादा वो भावुक हो जाते हैं। एक बार फिर से उनकी आंखें भर आती हैं। फिर कलेक्टर साहब उन्हें अपने गले से लगा लेते हैं और चुप कराते हैं। इतने में ही नीरज की माँ और पत्नी भी बाहर आ जाती हैं। उसके बाद ये सब लोग कबीर सर को भी अपने साथ घर के अंदर ले जाते हैं। नीरज उन्हें अच्छे से नहलाता है, नए कपड़े पहनाकर उन्हें बहुत बढ़िया से अपने घर में रखता है। कलेक्टर साहब की माँ और उसकी पत्नी को कबीर सर के बारे में सब कुछ मालूम था कि कभी इनको हमारे बेटे की पढ़ाई में बहुत मदद की थी और माँ का चश्मा बनवाने के लिए भी सौ रुपये दिए थे। हर तरह से उन्होंने नीरज की सहायता की हुई थी, इसलिए उसकी माँ और पत्नी भी उनका बहुत मान सम्मान करती है। कलेक्टर साहब कबीर सर की बहुत अच्छे से देखभाल करते हैं। उनके दोनों बच्चे उनके साथ खूब मौज मस्ती के साथ खेलते थे और धीरे धीरे उनका स्वास्थ्य भी अच्छा हो जाता है, क्योंकि सभी लोगों ने उन्हें बहुत प्यार और मान सम्मान दिया।
अब जब कबीर सर कभी अकेले में बैठकर अपने बेटे के बारे में सोचते और फिर इस बेटे के बारे में सोचते जिसको केवल कभी सौ रुपये देकर मदद की थी और आज उसने उन पैसों की कीमत को कुछ ऐसे अदा किया, जब भी वो इन सब बातों के बारे में सोचते तो उनकी आँखें भर आती थीं। लेकिन कलेक्टर साहब ने उन्हें कभी भी कोई ऐसी बात महसूस नहीं होने दी। समय ऐसे ही बीतता गया। अब जो कबीर सर का लड़का होता है, वो जिस जॉब को करता है उसमें कुछ धांधली करने की वजह से उस पर केस दर्ज हो जाता है और उसे ये बात भी पता थी कि उसके पिताजी अब वृद्ध आश्रम में नहीं रहते, बल्कि एक कलेक्टर के घर में रहते हैं। वो अपने बचाव के लिए सीधा कलेक्टर साहब के घर पर पहुँच जाता है। वहाँ पहुँचने के बाद बाहर गार्ड से कहता है कि इस घर में मेरे एक बूढ़े पिताजी रहते हैं, मुझे उनसे मुलाकात करनी है। उसके बाद सिक्योरिटी गार्ड कहता है कि आप दो मिनट बाहर ही खड़े रहिए, मैं अंदर बात करके आता हूँ। अंदर जाकर वो गार्ड कबीर सर से बताता है कि एक नौजवान लड़का आया है जो खुद को आपका बेटा बता रहा है और आपसे मिलना चाहता है। तो वो सिक्योरिटी गार्ड से कहते हैं कि तुम उससे जाकर कह दो कि मेरा कोई बेटा नहीं है, मेरा बेटा तो बहुत समय पहले ही मर चुका है। मेरा वो बेटा मेरे लिए उसी दिन मर गया था जिस दिन वो मुझे वृद्ध आश्रम छोड़कर गया था। मेरे लाख मना करने पर मेरी एक ना सुनी थी, मेरी भावनाओं का खिलवाड़ किया था। अब सिक्योरिटी गार्ड बाहर आता है और उनके बेटे से ऐसा ही बोल देता है। अब उनका बेटा ये सब बातें सुनता है तो बहुत ही शर्मिंदा हो जाता है, लेकिन वो फिर भी कोशिश करता है किसी भी तरह से अपने पिताजी से मिलना चाहिए। इसलिए वो बाहर से ही खड़ा होकर अपने पिताजी को आवाज़ें लगाने लगता है। कहता है कि पिताजी मेरी बात को सुनिए, मैं आपका बेटा यहाँ बाहर खड़ा हुआ हूँ। इसके बाद कबीर सर बाहर आते हैं और आकर कहते हैं कि कौन सा बेटा और किसका बेटा? मेरा बेटा तो मेरे लिए उसी दिन मर चुका था जिस दिन वो मुझे अकेले वृद्ध आश्रम छोड़ गया था। मैंने तुमसे कितनी ही मिन्नतें की थी कि बेटा मेरे साथ ऐसा बर्ताव मत करो, लेकिन तुमने मेरी एक ना सुनी थी, तो फिर तुम आज यहाँ क्यों चले आए हो? तो उनका बेटा कहता है कि पिताजी मैं एक केस में बुरी तरह से फंस चुका हूँ, पुलिस मेरे पीछे पड़ी है, मुझे सलाखों के पीछे डाल देगी। सिर्फ एक आप ही ऐसे व्यक्ति हो जो मेरी जान बचा सकते हैं। आप कलेक्टर साहब से बोलकर मुझे इस केस से बाहर निकलवा दीजिए। लेकिन कबीर सर कहते हैं कि ये तेरे बुरे कर्मों की सज़ा है जो आज तुझे भगवान ने दी है, इससे हमारा कोई दोष नहीं है। जो तुमने बोया था आज तुम्हें काटना ही पड़ेगा। इतना बोलकर कबीर सर गार्ड से कहते हैं कि इसे यहाँ से धक्का मारकर बाहर निकाल दो, ऐसे मुजरिम को अपनी दहलीज पर भी ना रोको। इसके बाद वो वहाँ से चला जाता है। तो शाम में कलेक्टर साहब घर वापस लौटते हैं तो उन्हें भी सारी बातों का पता चलता है कि आज कबीर सर का बेटा उनसे यहाँ मिलने के लिए आया था और उन्होंने उसे यहाँ से धिक्कारते हुए भगा दिया था। कलेक्टर साहब को तो पहले से ही पता था कि उनका बेटा अच्छा इंसान नहीं है, इसलिए वो भी इस केस में कोई दिलचस्पी नहीं लेते और बात को ऐसे ही जाने देते हैं। इन सब के बाद कबीर सर अपने शिष्य के साथ ही खुशी खुशी अपना जीवन व्यतीत कर देते हैं। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की कहानी, जिस कहानी में एक टीचर ने अपने स्टूडेंट को सौ रुपये देकर उसकी सहायता की और उन सौ रुपयों का बदला उस लड़के ने बड़े ही बेहतरीन तरीके से अदा किया। आप क्या कहना चाहोगे इस कहानी के बारे में? नीचे कमेंट बॉक्स में हमारे साथ अपनी राय ज़रूर शेयर करें। अगर आपको हमारी ये कहानी पता अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। और इसी तरह की अच्छी अच्छी कहानी सुनने के लिए चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब के लिए। जय हिंद, जय भारत।